हलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपको डिजाइनर पार्टी वेर लॉंग गाउन बनाना बताऊंगी यह मैंने तीन मिटर पोलका डोट का फेबरिक लिया हुआ है और एक मिटर मैंने प्लेन फेबरिक लिया हुआ है और हाफ मिटर मैंने आस आम होल की लेंद भी मैं 6 इंच रखूंगी और 6 इंच पर निशान लगा कर हमें सिध्धी लेंड ड्रो कर देनी है आम होल के लिए और यहां से हम 4 इंच का 4th पाट लेंगे और उसमें हम 2 इंच प्लस कर देंगे सिलाइक के लिए मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है और सिधिलेंड ड्रो कर दी है और गले की चोड़ाई में 3.5 इंच रखूँगी और गले की लंबाई में 4.5 से 5 इंच रखूँगी और जो हमने 3.5 इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर हमें नीचे की साइट तीन इंज पर निशान लगा देना है और सिधी लैंड ड्रो कर देनी है और आम होल के लिए हम वन इंज पर निशान लगा देंगे और जो हमने तीन इंज पर निशान लगाया था वहाँ से हम गले की लंबाई के लिए तिर्चा निशान लगा देंगे इस तरह से हमें नेक ड्रो कर लेना है और आम होल की साइट से भी हमें राउंड शेप ड्रो कर देना है जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं उसी तरह से हमें लाइन ड्रो कर देनी है आम होल के लिए और नेक के लिए और निचे से हमें कमर की चोड़ाय का फोर्थ पाट लेना है और उसमें हमें तीन इंच प्लस कर देना है एक इंच का हमारा टक्स आएगा और दो इंच हम सिलाई मार्जिन के लिए रखेंगे और साइट से भी हम लाइन ड्रो कर देंगे अभी से हम कट कर देंगे जो हमने लाइन ड्रो की है वहां से हमें इसे कट कर देना है यह मैंने इसकी कटिंग कर दी है इस तरह से मेरे दो पीस है, फ्रांट और बेक के लिए उपर हम इसमें स्ट्रीप अटेच करेंगे सेम मेजर्मेंट से हमें इसके आस्तर की भी कटिंग कर देनी है अभी हम बोटम पाट की कटिंग करेंगे फेब्रिक को मैंने ट्राइंगल शेप में बिछा दिया है अभी उपर की सेट से में टॉप का पाट रखना है एक इज हम बाहर की सेट छोड़ेंगे क्योंकि वहाँ पर हम टक्स लगाएंगे इसलिए और हमें लाइन ड्रो कर देनी है टॉप पाट को उपर की सेट रखते हुए हमें लाइन ड्रो कर देनी है कमर की चोड़ाई के लिए और इसमें हम हलका सा राउंड शेप ड्रो कर देंगे और यहां से हम बोटम पाट की लंबाई रखेंगे इसकी लंबाई मैंने 38 इंच रखी है एक इंच हमारा सिलाई में जाएगा नीचे की सैट से और 38 इंच तक हमें निशान लगाते जाना है पूरे राउंड पाट में और राउंड शेप ड्रो कर देना है निशान लगाते हुए यह मैंने इसमें राउंड शेप ड्रो कर दिया है नीचे की साइट से मेरा हलका सा जॉयंट आएगा अब इसे हम कट कर देंगे यह मैंने इसकी कटिंग कर दी है और इसमें मैंने जॉयंट भी लगा दिया है और इस तरह से मेरे दो पीसे फ्रांट और बेक के लिए यह मैंने दो स्ट्रीप रेडी की हुई है इसकी लंबाई मैंने 7 इंच रखी है तो चलिए अब बढ़ते स्टिचिंग की तरब सबसे पहले हमें प्लेन पाट को रखना है और जो हमने नेक कट किया था उसके उपर हमें स्टिप को रखना है दोनों साइड से और उसके उपर हम अस्तर का पाट रखेंगे अच्छे से मिलाते हुए हमें अस्तर का पाट रखना है और इसके आम होल पर नेक पर हम सिलाई लगा देंगे आम होल पर नेक पर और दुसरे आम होल पर हम सिलाई लगा देंगे सबसे पहले हम स्ट्रिप को पीन से सिक्यूर कर लेंगे ताकि हमारे स्ट्रिप हीले नहीं दोनों स्ट्रिप को हमें पीन से सिक्यूर कर लेना होगा उसके बाद हम इसके आम होल पर और नैक पर और दूसरे आम होल पर हम सिलाय लगा देंगे यह मैंने इस पर सिलाई लगा दी है अब भी हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे कट लगाते वक्त ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए कट लगाने के बाद हम अस्तर को उल्टी सैट पलट देंगे और इस तरह से स्ट्रिप हमारी बाहर की सैट निकल कर आएगी अब इसके उपर हम कवर सिलाई लगा देंगे और इसे अस्तर के साथ जॉइंट भी कर लेंगे उसके बाद हमें अस्तर का पाट लेना है और इसके उपर हमें स्ट्रिप को रखना है नेक की सैट से और उसके उपर हम मेन पाट रखेंगे प्लेन फेब्रिक का और इसके आम होल पर और नेक पर हम सिलाय लगा देंगे और प्लेन फेब्रिक को हम सीधी साइट पलट देंगे इस तरह से मैंने इसमें दोनों स्ट्रिप अटेच कर दी है दोनों साइट से अब इसमें हम टक्स लगाएंगे टॉप पाट को हमें डबल फोल्ड करना है और बंद वाली साइड से हम चार इंच पर निशान लगाएंगे और उपर की साइड हम साड़े चार इंच पर निशान लगाएंगे और सिधी लाइन ड्रो कर देंगे और लाइन के दोनों साइड से हमें हाफ आफ इंच पर निशान लगा देना है और तिर्ची लाइन ड्रो कर देनी है और ऐसा ही निशान हम दूसरी साइड भी लगा देंगे ऐसा ही निशान हमें दूसरी साइड भी लगा देना है और लाइन ड्रो कर देनी है और इसके उपर हम तिर्चा टक्स लगा देंगे दोनों साइड से और बैक पाट पे भी हमें इसी तरह से टक्स लगा देना है चार इंच का निशान लगाते हुए उपर की साइड हम साड़े चार इंच पर निशान लगाएंगे और सिधी लैंड रो कर देंगे और दोनों साइट से हाफ आफ इंच का गेब देते हुए हम तिरची लैंड रो कर देंगे और इसमें भी हम टक्स लगा देंगे दोनों साइट से यह मैंने इसमें टक्स लगा दिये है दोनों साइट से अभी हम इसमें बोटम का पाट जॉयंट करेंगे टॉप का पाठ हमें सीधा रखना है और उसके उपर हम बोटम का पाठ उल्टा रखेंगे और इस पर सिलाय लगा देंगे यह मैंने इसमें बोटम का पाठ जोइंट कर दिया है दोनों साइड से अभी से हम उल्टा कर देंगे और साइड से दो इंच का गेब देते हुए हम नीचे तक सिलाय लगा देंगे उपर से हम दो इंच का गेब देते हुए इस पर सिलाय लगा देंगे नीचे तक उसके बाद हम नीचे की बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में सिलाय लगा देंगे नीचे की बॉर्डर को हमें डबल फोल्ड करना है और पूरे राउंड में सिलाय लगा देनी है यह मैंने इसकी फिटिंग कर दी है दोनों साइट से और नीचे की बॉडर को भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाय लगा दी है अभी हम इसमें स्लीव अटेज करेंगे यह मैंने दो स्ट्रीप ली हुई है इसकी लंबाई मैंने 13 इंच रखी है और चौड़ाई मैंने 10 इंच रखी है सबसे पहले में इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए सिलाय लगा देनी है दोनों साइट की बॉर्डर को हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाय लगा देंगे दोनों स्ट्रिप में हमें इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करते हुए सिलाय लगा देनी है दोनों साइट से यह मैंने इसमें सिलाय लगा दी है दोनों स्ट्रिप में अभी हम इसमें प्लीट्स लगाएंगे उपर की साइट से हमें बड़ी बड़ी तीन से चार प्लीट्स लेनी है प्लीट्स को हमें एक के उपर एक रखते हुए इस पर सिलाय लगानी है इस तरह से हम तीन से चार प्लीट्स लगाएंगे इसमें और सिलाय लगा देंगे दूसरी साइट भी हम इसी तरह से प्लीट्स को रखते हुए इस पर सिलाय लगा देंगे ये प्लीट्स हमारी एकी डायरेक्शन में आनी चाहिए इस तरह से हम इस पर भी सिलाय लगा देंगे दूसरी स्ट्रिप को भी हम इसी तरह से प्लीट्स लगाते हुए रेडी करेंगे, ये मैंने इस पर प्लीट्स लगा दी है दोनों स्ट्रिप में, इसे आप चाहे तो अच्छे से प्रेस कर लीजिये, अभी इसे हम आम होल पर अटेच करेंगे, जो हमारा टॉप का पार्ट है उसके आम होल पर रखते हुए हमें इससे आटेच कर देना है पहले हम इसे पीन से सिक्योर कर लेंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो और दूसरे साइट की स्ट्रिप के पार्ट को हमें दूसरे साइट के आम होल पर रखना है और इसके उपर भी हम पीन से सिक्यूर कर लेंगे और इसके उपर भी हमें सिलाई लगा देनी है और इसके उपर हम सिलाई लगा देंगे और इस तरह से हमारी स्लीव आएगी और दूसरी साइड भी हमें स्ट्रिप को इसी तरह से आटेच कर देना है आम होल के उपर पीन से सिक्यूर करते हुए और दूसरी सैट भी हम इसी तरह से से पीन से सिक्यूर कर लेंगे और इसके उपर हम सिलाय लगा देंगे और इस तरह से हमारी स्लीव आएगी दोनों सैट से यह मैंने स्मिस्ट्री पटेच कर दी है दोनों सैट से और यह कुछ इस तरह से नजर आएगी और यह हमारा डिजाइनर पार्टी वेर गाउन बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका फाइनल लूप फ्रेंट्स अगर आपको आज का यह वीडियो पसंद आया ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके मेरा यह वीडियो देखने के लिए थेंक्यू सो मज गाईस अभी हम मिलते हमारे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई